हेलो दोस्तों, क्या हालचाल? मेरा नाम है विकास और आज की इस वीडियो में ना जैसा टाइटल में लिखा हुआ है बिल्कुल वैसा ही होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं व्हाट्सएप के कुछ ऐसे फीचर्स के बारे में जो व्हाट्सएप ने रिसेंटली रिलीज किए हैं। हो सकता है हमने अपने कुछ वीडियोस में इसके बारे में पहले भी डिस्कस किया हो, क्योंकि ऐसे वीडियोस आपको मिलते रहते हैं जिसमें हम बताते हैं कि ये आने वाला है, लेकिन अभी जो फीचर्स आ चुके हैं उनके बारे में बताएंगे। एक दो फीचर और भी हैं जो आपको जल्दी देखने को मिलेंगे, वो भी इंक्लूड कर दूंगा। तो इस वीडियो में टॉपिक यही होने वाला है। अगर आपको वीडियो में इंटरेस्ट है लाइक जरूर कर देना, वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना और फटाफट से आज की वीडियो शुरू करते हैं। ओके, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के फीचर नंबर वन के बारे में, जहां अब आपको व्हाट्सएप के अंदर कुछ एडवांस कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। इसके लिए आपको सिंपली अपने व्हाट्सएप के सेटिंग्स में जाना है, अकाउंट में जाना है एंड इसके बाद आपको प्राइवेसी में जाना है। अब यहां पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक उनमें से पुराना वाला ही आपको देखने मिलता है, तीन वहां पे नए ऐड किए गए हैं। आपको प्रोफाइल पिक्चर देखने को मिलेगा, आपको अपना अबाउट सेक्शन देखने मिलेगा, आपको अपना लास्ट सीन देखने मिलेगा। अब इसके नीचे जो आपको ऑप्शन मिलेगा वो होगा स्टेटस वाला, यानी कि आपकी स्टोरीज जो आप लोग लगाते हो चौबीस घंटे बाद डिसअपियर हो जाती हैं वो। अब एडवांस यहां पे आपको क्या देखने को मिलता है, मान लो आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट के अंदर सौ लोग हैं, जिसमें से दस लोग ऐसे हैं जिनको आप अपना लास्ट सीन, प्रोफाइल पिक्चर या फिर अपना स्टेटस वगैरह नहीं दिखाना चाहते, तो आपको मैनुअली ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जहां जाकर के आप उन दस लोगों को एक्सक्लूड कर सकते हो और उसके अलावा बाकी जितने भी लोग आपकी लिस्ट में होंगे उन सबको आपका स्टेटस या प्रोफाइल पिक्चर या फिर आपका अबाउट सेक्शन या लास्ट सीन वो सब दिखता रहेगा। एक सेटिंग आपको इसके बिल्कुल अपोजिट भी देखने को मिल जाती है, जहां पे आप सिलेक्ट कर सकते हो कि सिर्फ इन इन लोगों को दिखाई दे, बाकी किसी को ना दिखाई दे। और अगर आप लोग चाहते हो कि आपके कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं सबको दिखाई दे, तो वो भी आप लोग वहां पे चूज कर सकते हो। पहले ये चीज आप लोग अपने स्टोरी के साथ में या फिर कह सकते हैं स्टेटस के साथ में कर सकते थे, लेकिन अब आप लोगों को लास्ट सीन, प्रोफाइल पिक्चर और अबाउट के साथ में भी ये सारी चीजें कंट्रोल करने का मौका मिल गया है। Feature number two, WhatsApp voice note, यानी कि जब भी कोई आपको ऑडियो मैसेज भेजता है व्हाट्सएप पे तो उसको पहले आप नॉर्मली सुन सकते थे। मैंने वहां पे कुछ ट्रिक्स बताई थी पहले भी, लेकिन अब इसके अंदर कुछ नए फीचर्स दिए गए हैं। सबसे पहला फीचर जो देखने को मिलता है, आप उसका जो स्पीड होती है ना प्लेबैक की, उसको कम ज्यादा कर सकते हो। आप उसको वन एक्स पे, टू एक्स पे, फोर एक्स पे इस तरह से चेंज कर सकते हो अपनी जरूरत के हिसाब से। कई बार लोग बहुत धीमे धीमे बोलते हैं, आपको लगता है कि नहीं यार मेरे पास इतना टाइम नहीं है, जल्दी बोलो, तो टू एक्स पे कर सकते हो, फोर एक्स पे कर सकते हो, जल्दी सुन सकते हो। और इसी में आपको दूसरा फीचर ये भी देखने को मिला कि पहले आपको मैसेज पूरा सुनना पड़ता था एक ही बार में, लेकिन अब आपको यहाँ पे पॉज प्ले की फैसिलिटी भी मिल गई है। तो अगर आपको मैसेज को सुनते हुए बीच में पॉज करना है, मान लो आपके टीचर हैं, आपका कोई क्लासमेट है, उसने आपको कोई भी क्वेश्चन भेजा है, पढ़ाई से रिलेटेड मटेरियल भेजा है, तो आपको लगा कि हाँ ठीक है, पहला मैंने लाइन सुन ली, इसके बाद में पॉज कर देता हूं ताकि पहले वाले को नोट कर सकूं, दोबारा सुन सकूं। तो प्ले पॉज की जो फैसिलिटी है ना वो भी अब आपको देखने को मिल जाती है, जो कि मेरे ख्याल से काफी सही चीज है।
स्पेशली स्टूडेंट्स के केस में। Feature number three, react on messages. आप लोगों ने देखा होगा कि फेसबुक हुआ, इंस्टाग्राम हुआ, उस पर जब हम किसी से चैटिंग करते हैं, सामने वाला हमें मैसेज भेजता है और हमें उसके मैसेज को लाइक वगैरह करना होता है तो वो तो बहुत आसान सी चीज हो जाती है। उस पर हम अलग अलग तरह से रिएक्ट भी कर सकते थे, दिल भेज दिया, लाइक वाला भेज दिया, हा हा भेज दिया, लाभ भेज दिया, और भी मतलब छह सात तरह के हम लोगों को रिएक्शन देखने को मिल जाते थे। और ये रिएक्शन अब आपके भागते दौड़ते व्हाट्सएप तक आ गए हैं। तो व्हाट्सएप में जब आपको कोई सामने से मैसेज करेगा, आप उसके उसी मैसेज पे डायरेक्टली रिएक्ट कर सकते हो। जरूरत नहीं आप उसको एक सेपरेट मैसेज भेज करके उसके मैसेज का रिप्लाई करो, आप उस पर भी रिएक्ट कर सकते हो डायरेक्टली। एंड जो नेक्स्ट फीचर है वो है व्हाट्सएप पे अगर आप लोग एक एडमिन हो किसी भी ग्रुप के, तो आप लोगों को कुछ एडवांस कंट्रोल्स दे दिए गए हैं। वो कंट्रोल किस तरह से काम करेंगे, सामने से आपके ग्रुप के अंदर आप लोगों ने परमिशन दी हुई है कि सब मैसेजेस भेज सकते हैं। और फैमिली वगैरह ग्रुप के अंदर ऐसी चीजें ज्यादातर आपको देखने को मिल जाती हैं। कई बार उसके अंदर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो फालतू के मैसेज भेजते होते हैं, या फिर मान लो आपका कोई किसी पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर ग्रुप बना हुआ है, उससे अलग हटके उन्होंने मैसेज भेज दिया, तो आप पहले उससे ही बोलते थे कि भाई मैं तुमको रिमूव कर दूंगा या फिर इस मैसेज को डिलीट कर दो, तो वो बंदा डिलीट करता था। लेकिन अब एडमिन होने के नाते आपको ये राइट मिल गया है कि आप व्हाट्सएप ग्रुप के मालिक हो, तो आप किसी भी मैसेज को अपने हिसाब से डिलीट कर सकते हो। और वो मैसेज सिर्फ आपके लिए डिलीट नहीं होगा, पहले अपने लिए डिलीट होता था, अब आप जैसे ही मैसेज डिलीट करोगे ना, वो पूरे व्हाट्सएप ग्रुप में से डिलीट हो जाएगा, सबका डिलीट हो जाएगा जितने भी उस ग्रुप के अंदर मेंबर्स होंगे। एंड जो नेक्स्ट फीचर है वो है ग्रुप कॉल से रिलेटेड। व्हाट्सएप में पहले कॉल हुआ ही नहीं करती थी, फिर ऑडियो कॉल आई, फिर वीडियो कॉल आई, दो लोग आपस में बात कर पाते थे, फिर इस लिमिट को बढ़ा करके चार लोगों का कर दिया कि हाँ भाई अब आप ग्रुप कॉल भी इसके अंदर कर सकते हो। और अब इस ग्रुप कॉल की लिमिट को बढ़ा करके कर दिया गया, पहले आठ लोगों तक पहुंचाया, अब इसको बत्तीस लोगों तक पहुंचा दिया गया। और बत्तीस लोगों में मैं सोचने भी बैठता हूं कि अगर सब आपस में बोलेंगे एक साथ, चकर पकड़ चकर पकड़, मतलब किस तरह की चीजें हो जाएंगी समझ में तो कुछ नहीं आने वाला। लेकिन फिर भी बत्तीस लोगों की ग्रुप कॉल है, कैसे हैंडल होगी मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ अगर किसी को जरूरत है तो यस वो इसको इस्तेमाल कर सकता है। व्हाट्सएप वालों ने ये फीचर भी प्रोवाइड कर दिया है। तो ये तो कुछ फीचर थे जो व्हाट्सएप के अंदर आ चुके हैं, इनको आप अभी के अभी इस्तेमाल कर सकते हो। अब कुछ ऐसे फीचर हैं जो आपको सुनने को मिल रहे हैं, मैंने सोचा क्या ही अलग वीडियो बनाना, उन फीचर्स को भी इस वीडियो में डाल देते हैं। कुछ तो आपको बीटा वर्जन में आज भी देखने को मिल जाएंगे, कुछ आपको आने वाले दिनों के अंदर देखने को मिलेंगे, तो आप लोग देख लेना। बीटा यूज करते हो तो आप ट्राई करके देख सकते हो, अगर नहीं यूज करते हो तो आपको डेफिनेटली बहुत जल्दी ये फीचर्स देखने को मिलेंगे। तो इस लिस्ट के अंदर सबसे पहला जो फीचर आता है वो है Cover Photo. आप लोग अगर फेसबुक वगैरह यूज करते हो, जो कि डेफिनेटली यूज करते ही होगे, तो वहां पर आपके दो फोटो सेट होते हैं, एक प्रोफाइल पिक्चर होता है, दूसरा Cover Photo होता है। ठीक ये Cover Photo आपको बहुत सारे जो यूट्यूब के चैनल्स होते हैं उन पे भी लगा हुआ देखने को मिलता है। इसके अलावा ट्विटर वगैरह आप लोग यूज करते हो तो वहां पे भी और भी अलग-अलग जगह पे आपको देखने मिलता है। तो ठीक ऐसा ही एक Cover Photo अब आने वाले समय में आप लोग अपने व्हाट्सएप पे भी सेट कर सकते हो। एक आपका प्रोफाइल पिक्चर होगा, दूसरा रहेगा आपका Cover Photo. नेक्स्ट फीचर आपके चैट्स को फिल्टर करने का काम करेगा। इसकी मदद से आप लोग क्या कर पाओगे, आपके फोन के अंदर बहुत सारे चैट्स होते हैं जो आप लोगों ने कुछ पढ़ ली होती हैं, कुछ के रिप्लाई कर दिए होते हैं, कुछ आपने पढ़ी नहीं होती है। तो इसकी मदद से आप जो भी चैट्स ऐसी हैं जो आप लोगों ने नहीं पढ़ी है उनको एक ही बार में एक जगह पे देख सकते हो। ऐसे ऊपर नीचे कभी कोई कहीं पढ़ ली, कभी कोई कहीं पढ़ ली, वो सारा मतलब एक रायता सा फैल जाता है। उस रायते को थोड़ा सा संगवा सकते हो और आसानी से काम आपका हो जाएगा। व्हाट्सएप मल्टी डिवाइस लॉगिन, इस फीचर के बारे में बहुत ज्यादा हाइप थी, रिसेंटली हमको ये फीचर देखने को मिल गया। आप अपने अलग-अलग डिवाइसेस पे अपने एक ही व्हाट्सएप अकाउंट को चला सकते हो। लेकिन इसमें ना एक प्रॉब्लम है जो मुझे लगती थी कि मोबाइल एक ही रहेगा, लेकिन आप अलग-अलग, मान लो आपका कंप्यूटर हो गया, लैपटॉप, डेस्कटॉप, उन पे चला सकते थे मल्टीपल डिवाइसेस पे, लेकिन मोबाइल एक ही रहता था। आप अगर एक ही व्हाट्सएप को दो मोबाइल पे यूज कर पाओ तो कैसा रहेगा? तो इसके लिए एक जल्दी फीचर आने वाला है जिसका नाम होने वाला है Whatsapp Companion Mode. और इस कंपेनियन मोड की मदद से आप एक ही व्हाट्सएप को एक साथ दो मोबाइल फोन में चला पाओगे। और इसके अलावा आपके बाकी जो भी डिवाइसेस होते हैं जो आजकल आप यूज करते हो, कंप्यूटर वगैरह, उन पे भी यूज कर सकते हो। तो सुनने में ये काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि ये चीज हमें काफी पहले देखने को मिल गई है टेलीग्राम में और मुझे पसंद आती है। तो व्हाट्सएप में भी जब ये चीज देखने को मिलेगी थोड़ा सा ज्यादा हेल्पफुल रहेगा और कुछ लोगों के लिए खतरनाक भी। एंड जो नेक्स्ट फीचर होने वाला है ना वो होगा किसी भी ग्रुप में से आप लोग साइलेंटली रिमूव हो सकते हो। मतलब अभी कई बार आपके रिलेटिव्स हैं, आपके दोस्त हैं, कई बार ऐसे ग्रुप बना देते हैं जिनमें आप लोग जबरदस्ती पटक दिए जाते हो उठा करके, फिर आप लोग यार उसमें से रिमूव नहीं हो सकते। कई बार लगता है कि सामने वाले को थोड़ा सा बुरा ना लग जाए कि यार उसने ग्रुप बनाया, हमको ऐड किया, हम उसमें से निकल गए। और जब आप किसी ग्रुप में से निकलते भी हो तो सामने वाले को ना बराबर से एकदम दिख जाता है कि ये नंबर अब आपके ग्रुप में नहीं रहा, ये छोड़ करके चला गया है। तो ये फीचर बहुत जल्दी इस चीज को फिक्स करने वाला है कि आप किसी भी ग्रुप में से निकल सकते हो साइलेंटली, कोई नोटिफिकेशन नहीं, कोई किसी तरह की हरकत नहीं, आपको पता नहीं चलेगा कि कौन आपका ग्रुप छोड़ के गया या कब आप किसी और के ग्रुप को छोड़कर चले गए। चुपचाप कल्टी मार लो। और इसका फायदा बहुत सारे लोग उठाने वाले हैं। क्या आप भी फायदा उठाने वाले हो? मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे और वीडियोस के लिए मुझसे बात वगैरह करना चाहते हो मुझे फॉलो कर सकते हो मेरे इंस्टाग्राम पे, इधर या इधर कहीं तो सोशल मीडिया हैंडल आई रहे होंगे, वरना डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे। मैं आपसे मिलता हूं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय। असली मल्टी डिवाइस लॉगिन अब आएगा व्हाट्सएप।